दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे West Indies T ten match के बारे में, जो कि आज से खेला जाएगा GICB vs SCL के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन का बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर का बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम से जुड़ जाइए। फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलने वाली है। अगर मैं आपको रीसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है। दोस्तों दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी टीम के बारे में, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है यार, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। साथ ही साथ में अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है दोस्तों। तो अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो मुझे भी सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। बात करें हमारी टीम के बारे में, तो विकेट कीपर में सबसे पहले जॉनसन चार्ल्स का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। आप इनको जानते ही होंगे। रिसेंट की अगर मैं पांच मैचेस के बारे में बात करूं, इनके परफॉर्मेंस के बारे में, तो वहां इन्होंने 120 प्लस रन करके आ रहे दोस्तों। इनके अलावा एन लियो का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर इनका परफॉर्मेंस देखते हो, बैटिंग ऑर्डर आपको नीचे नजर आ सकता है और रिसेंट के पाँच मैचेस में सिर्फ और सिर्फ ग्यारह रन करे, जबकि पाँच में से तीन मैचेस में तो जीरो पे आउट हो गए। यहाँ से जॉनसन चार्ल्स एक अच्छे ऑप्शन है, तो आप इनको रखिए। इनके अलावा अगर हम बैटिंग में बात करते हैं, मॉनरोस का आपके पास सबसे पहले ऑप्शन होने वाला है। टॉप ऑर्डर में आपको नज़र आ सकते हैं दोस्तों। रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में अगर हम बात करें, परफॉर्मेंस के बारे में इनके, तो तकरीबन तकरीबन यहाँ से 67 रन के आसपास इन्होंने करे हैं, लेकिन एक अच्छे इंपॉर्टेंट प्लेयर आप बोल सकते हो, इसलिए मैं इनको रख रहा हूँ। जेड आर्टर के बारे में अगर हम बात करते हैं दोस्तों, परफॉर्मेंस के बारे में, रिसेंट का किस टाइप का परफॉर्मेंस है, तो लास्ट मैच जो खेले उसमें 41 रन करके आए, उससे पहले 15 रन इन्होंने करे थे। एक अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं, आप इनको रख सकते हो। इनको हम अपनी टीम में लेके चल रहे फिलहाल के लिए। क्लोविस का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अगर आप परफॉर्मेंस देखते हो दोस्तों रिसेंट के अगर पाँच मैचेस देखोगे जिसमें से तीन में बैटिंग आई थी इनकी, और अगर आप परफॉर्मेंस देखते हो इनका किस टाइप का रहता है तो चौदह रन करके आ रहे हैं। रिसेंट में इतनी अच्छी फॉर्म नहीं है, इसलिए मैं अभी इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। बाकी जे गुडमैन का भी आपके पास ऑप्शन होने वाला है। रिसेंट के अगर पाँच मैचेस के बारे में हम बात करें तो थर्टी प्लस रन इन्होंने करे, इतना अच्छा इनका भी परफॉर्मेंस अभी तक नहीं रहा है। बाकी जेड लुइस का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे इतना कुछ इनका खास नहीं है। यहाँ पे बाकी कोई मुझे खास ऑप्शन नहीं लग रहे जिनको आप अपनी टीम में रख सकते हो दोस्तों। मेन प्लेयर्स के बारे में हमने ऑलरेडी बता दिया, बाकी जो भी प्लेयर है इनके स्टेट्स में टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा दोस्तों। फिलहाल दो हमारे बैट्समैन रहेंगे। ऑलराउंडर आपके पास काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं। सबसे पहले गैब्रियल का ही अच्छा ऑप्शन होने वाला है दोस्तों। अगर हम इनके परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं किस टाइप का इनका परफॉर्मेंस रहने वाला है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं इंपॉर्टेंट, तो वो भी मैं बता देता हूँ। रिसेंट के अगर आप पाँच मैचेस देखते हो दोस्तों तो तकरीबन 140 प्लस रन इन्होंने करे हैं और साथ ही साथ में तीन विकेट निकाले, वो अलग इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सी कैलेंडर के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, परफॉर्मेंस के बारे में किस टाइप का इनका परफॉर्मेंस रहने वाला है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं इंपॉर्टेंट। देखिए ये भी एक अच्छे ऑप्शन, अच्छे ऑलराउंडर आप बोल सकते हो। रिसेंट के अगर हम पाँच मैचेस देखते हैं तो वहाँ पे 90 प्लस रन इन्होंने करे हैं और साथ ही साथ में दो विकेट भी निकाले, आप इनको भी अपनी टीम में लेके चल सकते हो। आर गुडमैन के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, परफॉर्मेंस के बारे में किस टाइप का इनका परफॉर्मेंस रहने वाला है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है नहीं। रिसेंट के अगर आप देखोगे यार मैचेस इतनी बैटिंग तो इनकी आई नहीं है, बट बैटिंग बॉलिंग आपको करवा के दे देंगे तो आप इनको रख सकते हो। ऑलराउंडर है तो इंपॉर्टेंट हो जाते। बाकी एमएस का ऑप्शन होने वाला है दोस्तों। बैटिंग ऑर्डर देखोगे तो थोड़ा सा नीचे मिडिल ऑर्डर कवर करते हुए नजर आएंगे। रिसेंट के पांच मैचेस में चार विकेट इन्होंने चटकाए और जबकि बैटिंग इतनी ठीक ठाक रही है, आप एवरेज बोल सकते हो, तकरीबन फिफ्टी प्लस रन इन्होंने करे हैं। बाकी अगर यहाँ से पॉल का ऑप्शन होने वाला है, अगर आप देखते हो इनके परफॉर्मेंस के बारे में किस टाइप का रहेगा, भाई ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले, चाहे से सिलेक्शन कम है। रिसेंट के जो तीन मैचेस बॉलिंग कर कर आ रहे हैं उसमें सात विकेट निकाले और बैटिंग से हिटिंग कर रहे, फोर्टी नाइन रन भी करे, आप इनको लेके चल सकते हो। यहाँ से एडवर्ड का आपके पास ऑप्शन होने वाला है दोस्तों। अगर परफॉर्मेंस देखते हैं किस टाइप का है तो रिसेंट के पांच मैचेस में चार विकेट निकाले, पहले इनकी टीम बैटिंग करती है तो ज़्यादा आपके पास अच्छे ऑप्शन होने वाले, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। बाकी फोर्डे का ऑप्शन होने वाला है, लेकिन यार परफॉर्मेंस मुझे कुछ खास नहीं लग रही, तो पांच हमारे ऑलराउंडर रहेंगे। बॉलिंग में यहाँ पे आपके पास टिस्टे का ऑप्शन होने वाला है सबसे पहले। तो अगर हम बात करें इनके परफॉर्मेंस के बारे में दोस्तों, किस टाइप के इनका परफॉर्मेंस रहने वाला है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो रिसेंट के पांच मैचेस में अभी तक चार विकेट इन्होंने निकाले। बाकी यहाँ से चिकॉट के बारे में अगर हम बात करते हैं, टी चिकॉट रिसेंट के पांच मैचेस में दो ही विकेट निकाल पाए दोस्तों, थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन सा रहा है। जबकि इंग्लिश के बारे में बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में, रिसेंट के चार मैचेस में तीन विकेट निकाले, बट पहले इनकी टीम बॉलिंग करती है तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेथ में बॉलिंग करवा सकते हैं तो विकेट चटका लेंगे। एडवर्ड रिसेंट में ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है, पहले बैटिंग में रख लेना अगर इनकी टीम बैटिंग करती है तो।
वहीं दोस्तों एल जॉन के बारे में हम बात करें परफॉर्मेंस के बारे में, रिसेंट में एवरेज परफॉर्मेंस आए बट इतने विकेट अभी तक जो है निकाल के नहीं आए दोस्तों। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए चलना है, बट ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। जबकि यहाँ से शेयर्स लास्ट दो मैचेस में अभी तक एक विकेट निकाल कर आ रहे हैं। सीरियल के बारे में अगर हम बात करते हैं, इनके थोड़े ओवर वगैरह कटने के चांस रहते, रिसेंट के चार मैचेस में अभी तक दो विकेट निकाले। बाकी यार ऑप्शन काफ़ी है, बट जो मेन प्लेयर होने वाले हैं यहाँ से टिस्टे को रख सकते हो, यहाँ से चिकॉट को अपनी टीम में लेके चल सकते हो दोस्तों, इंग्लिश को रख सकते हो फिलहाल के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन देखिए गैब्रियल एक अच्छे ऑप्शन होने वाले सेकंड वाइस कैप्टन के लिए यहाँ से आपके पास चार्ल्स होने वाले, कैलेंडर होने वाले, ऑप्शन आपके पास काफ़ी है अगर आप इनके साथ चलते हो तो। पहले बैटिंग में चार्ल्स रख सकते हो आप, कैलेंडर को भी कर सकते हो, अभी के लिए मैं इन दोनों को कर रहा हूँ। फिलहाल ही हमारी टीम का प्रीव्यू, आप इसके साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, टीम लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता हो तो इस वीडियो को लाइक करिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा।